Welcome guys, हमारे चैनल कंट्री एक्सप्लोरर में आज आपका फिर से स्वागत है। तो मैं हूं आरिफ भट्ट और आज मैं आपके पास ये लेटेस्ट वीडियो लेके आया हूं। और मेरे पीछे आप यहां पे गंडोला का जो स्टेशन है, बेस स्टेशन, वो देख सकते। तो गाइज़ मेरे पीछे आप जो लंबी सी क्यू देख रहे हैं और ये सारे लोग जो है आज बोर्ड करने जा रहे हैं Gulmarg गंडोला को। और अगर बात करें वेदर की तो वेदर बहुत ही कूल है यहाँ पे, टेम्परेचर करीब 15 से 16 डिग्री के आसपास है। और इस वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो गाइज़ गंडोला से अपडेट ये है कि गंडोला अभी आज की डेट में पूरी तरह से फंक्शनल है और वेदर यहाँ का बहुत ही कूल है और यहाँ पे शायद अभी बारिश भी हो सकती है, because मेरे पीछे जो क्लाउड्स आप देख रहे हैं ब्लैक क्लाउड्स, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे शायद अभी कुछ एक आध घंटे में बारिश हो सकती है और यहाँ की बारिश बहुत ही तेज़ होती है। तो इस वजह से हम अपने जो हमारे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं या व्यूअर्स हैं तो उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि जब भी आप Kashmir घूमने आएँ तो यहाँ पे आप जो अपने साथ रेन कोट्स या फिर कुछ गर्म कपड़े हमेशा साथ लेके आएँ, क्योंकि यहाँ का मौसम जो है कभी भी बदल सकता है, कभी भी चेंज हो सकता है। अभी जब हम यहाँ आए थे तो एकदम से धूप निकली हुई थी, टेम्परेचर भी करीब Srinagar का थर्टी प्लस था और यहाँ पे आते आते देखिए पूरी तरह से जो है बा, बादल है वो आ चुके हैं, काले बादल, और रेन या फिर बारिश होने की पूरी संभावना है।
तो गाइज़ जैसा कि हमने आपको इस वीडियो में पहले भी बताया था कि जब हम Srinagar से निकले थे तो Srinagar का जो टेम्परेचर था वो करीब थर्टी थर्टी टू के आसपास का था और आज का जो डेट है वो सेकेंड ऑफ August 2024 है। और अभी यहाँ जब हम आए थे तो यहाँ पे भी धूप निकली हुई थी और धीरे धीरे यहाँ पे फिर क्लाउड्स आना शुरू हो गए थे और अभी यहाँ पे ज़ोरों से बारिश हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ज़ोरों से यहाँ पे बारिश हुई और यहाँ पे ऑलरेडी जो टेम्परेचर है अब बारिश की वजह से काफ़ी कम हो चुका है और हम अब निकलने की तैयारी में हैं। लेकिन यहाँ पे जो नेक्स्ट कुछ दिनों का जो अभी वेदर फोरकास्ट है तो उसमें ये कहा गया है कि यहाँ पे अभी कुछ दिनों में और ज़्यादा बारिश होने की संभावना है।
तो गाइज़ ये है Srinagar का लाल चौक का एरिया और मेरे सामने आप Srinagar का जो क्लॉक टावर है फेमस वो देख पा रहे होंगे। और आज की डेट की बात करें तो आज का डेट फर्स्ट ऑफ August 2024 और यहाँ पे अभी सुबह का टाइम है, मॉर्निंग टाइम है, पूरा मार्केट जो है क्लोज्ड है और कुछ ही टाइम के बाद यहाँ पे ये सारी दुकानें खुल जाएंगी। और यहाँ पे टूरिस्ट का बहुत ही ज़्यादा रश रहता है। टूरिस्ट के अलावा यहाँ पे लोकल्स का भी काफ़ी रश रहता है। आपको एक यहाँ पर 360 डिग्री व्यू दिखा रहे हैं।
क्लॉक टावर का। तो अगर टेम्परेचर की बात करें August में, तो अभी पिछले दिनों यहाँ पे Srinagar में काफ़ी ज़्यादा गर्मी थी, जो कि करीब 37 डिग्रीज़ तक पहुँच चुकी थी। लेकिन आ, दो दिन पहले यहाँ पे बारिश हुई और इस वजह से टेम्परेचर यहाँ का काफ़ी डाउन आ चुका है। अभी जो टेम्परेचर है ठीक ठाक है, 30 के आसपास का है। तो अभी एक्सपेक्टेड है कि अगले कुछ दिनों में यहाँ पे फिर से बारिश होगी और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि ये टेम्परेचर और नीचे आएगा। और अगर हम Pahalgam की बात करें, सोनमर्ग की बात करें या फिर दूसरी टूरिस्ट अट्रैक्शन जैसे दूध पथरी या फिर यूसमर्ग की, तो वहाँ पे भी बारिश हुई है अभी दो दिन पहले, कल भी वहाँ पे बारिश हुई है। तो वहाँ का टेम्परेचर काफ़ी नीचे चला गया है बारिश के बाद।
Guys, Country Explorer in association with I Travel आपके पास लाया है एक अफोर्डेबल travel package जिसका कॉस्ट 14,999 रुपीज़ पर पर्सन है। इस पैकेज में हम कवर करेंगे फोर डेज़ थ्री नाइट्स और इस पैकेज में आपको इंक्लूडेड रहेगा होटल्स, इसके अलावा आपका ब्रेकफास्ट और डिनर, इसके अलावा आपको एक प्राइवेट एसी कैब दी जाएगी जो आपको सभी डेस्टिनेशंस तक लेके जाएगी। तो गाइज़, इस पैकेज को बुक करने के लिए या फिर ज़्यादा जानकारी के लिए ऊपर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे हमें कांटेक्ट करें। तो गाइज़, आज का डेट थर्ड ऑफ August 2024 और आज हम आपको लेके आए हैं दूध पथरी। जी गाइज़, दूध पथरी जो है Srinagar से करीब 50 किलोमीटर की दूरी पे है और यहाँ तक पहुँचने के लिए आपको डेढ़ से दो घंटे लग सकते हैं। और अगर बात करें यहाँ का वेदर, तो सुबह से ही यहाँ पे बारिश हो रही है, जैसा कि हमने आपको पीछे जो भी क्लिप्स हैं उनमें बताया है कि यहाँ पे पिछले जो जुलाई का महीना था तो उसमें हीट वेव की कंडीशंस बन रखी थी। काफ़ी जो टेम्परेचर है यहाँ पे वो काफ़ी अप हो गया था और अभी यहाँ पे तीन चार दिन से लगातार बारिश हो रही है सभी जगह पे, स्पेशली जो भी टूरिस्ट डेस्टिनेशन है जिसमें Gulmarg, Pahalgam, सोनमर्ग, इसके अलावा दूध पथरी और यूसमर्ग भी शामिल है। तो इन सभी जगहों पे अभी पिछले तीन चार दिनों से लगातार बारिश हो रही है और जो टेम्परेचर है इन जगहों का वो अभी नॉर्मल की तरफ बढ़ रहा है और अभी जो यहाँ पे वेदर है वो काफ़ी अच्छा है और टेम्परेचर भी अभी नॉर्मल ही है और हमें यहाँ पे थोड़ा सा जो है ठंड लग रही है अभी। तो गाइज़, नेक्स्ट डेस्टिनेशन जो हमने इस वीडियो में कवर किए हैं वो है Pahalgam. और जैसा कि आपको पता होगा जो Pahalgam है, Pahalgam में अभी अमरनाथ यात्रा की वजह से जो कट ऑफ टाइम है वो दो बजे का रखा गया है। इसका मतलब ये है कि आपको अगर आप Srinagar से Pahalgam आते हैं तो दो बजे से पहले पहले आपको वापस Srinagar की तरफ जाना पड़ेगा। और सेम जो कट ऑफ टाइम है वो सोनमर्ग के लिए भी रखा गया है।
तो गाइज़ यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं बारिश हो रही है। अभी जो डेट है आज का वो थर्ड ऑफ August 2024 है। पिछले तीन चार दिन से यहाँ पे भी लगातार बारिश हो रही है। और अगर हम बात करें लेटेस्ट अपडेट्स की तो अभी जो Pahalgam का जो रास्ता जाता है Srinagar से लेह की ओर, तो उसे क्लोज़ कर दिया गया है because of वहाँ पे कुछ मड स्लाइड्स आई है जिसकी वजह से रोड को बंद किया गया है और होपफुली इसे नेक्स्ट कुछ दिनों में खोल दिया जाएगा। तो गाइज़ Pahalgam में भी अभी जो ये अमरनाथ यात्रा है तो नाइनटीन्थ ऑफ August को ये समाप्त हो रही है। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पे जैसे ही Pahalgam में ये अमरनाथ यात्रा कंक्लूड होती है तो टूरिस्ट का यहाँ पे फिर से रश जो है बढ़ने की संभावना है और यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट जो है आने के जो पूरे चांसेस है। जी गाइज़, और वेदर की बात करें तो वेदर यहाँ भी काफ़ी अच्छा है, अभी थोड़ी ठंड है और बारिश की वजह से जो अभी हीट वेव थी तो वो अब दूर हो चुकी है और यहाँ का वेदर अभी नॉर्मल या फिर जो टेम्परेचर है वो अब नॉर्मल की तरफ बढ़ रहा है। और यहाँ से अगर आप बात करें, ये आप हॉर्सेस देख रहे हैं जिन्हें हम पोनी भी कहते हैं, तो ये पोनी आपको लेके जाते हैं बायसरन वैली, जिसे मिनी स्विट्ज़रलैंड के नाम से भी जाना जाता है। तो आप ये जो हॉर्सेस हैं यहाँ से ले सकते हैं और आप बढ़ सकते हैं बायसरन वैली तक। इसके अलावा अगर आप चाहें तो इस जो Pahalgam एरिया है इसको अगर आप पूरा एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चंदनवाड़ी, आड़ू वैली, बेताब वैली जा सकते हैं। चंदनवाड़ी अभी जो अमरनाथ यात्रा है इसकी वजह से उसको क्लोज़ रखा गया है। और अगर आप बेताब वैली और आड़ू वैली जाना चाहते हैं तो आपको 12 से 1 बजे तक वहाँ से वापस आना पड़ेगा और सेम डे आपको 2 बजे से पहले जो है Pahalgam से Srinagar की तरफ वापस जाना पड़ेगा। जी गाइज़, और इन केस आपका नाइट स्टे है तो तब आपको कोई जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगी। आप पूरा डे आप यहाँ पे स्पेंड कर सकते हैं Pahalgam में और नाइट आप यहाँ किसी अच्छे से होटल में बुक कर सकते हैं। जैसा कि हमने आपसे पहले भी कहा कि ये जो अमरनाथ यात्रा है 19 August 2024 को समाप्त हो रही है। तो गाइज़ लास्ट में जो हम अपडेट लेके आए हैं आपके लिए वो है सोनमर्ग का। जी गाइज़, और सोनमर्ग जो कि बहुत ही खूबसूरत वैली मानी जाती है Kashmir की, और यहाँ पे जो अभी कंडीशन है वो लेटेस्ट अपडेट ये है कि यहाँ पे जो रोड है उसको क्लोज़ कर दिया गया है। तो सभी आ, जो भी यहाँ पे गाड़ी लेह की ओर जाती है तो उसको क्लोज़ कर दिया गया है। इस वजह से जो हमारी जो क्लिप्स है आ, हम इस महीने इसकी क्लिप्स नहीं ले पाए। तो ये जो क्लिप्स हैं ये आ, जुलाई महीने की है, जुलाई 2024 की। बिकॉज़ हमारा जो प्लान था सोनमर्ग का वो थर्ड ऑफ August का था, आ, लेकिन जैसे कि यहाँ पे जो रोड है रोड को क्लोज़ कर दिया गया है क्योंकि वहाँ पे लगातार बारिशें हो रही थी और वहाँ पे जो मड स्लाइड्स आ, आई है उसकी वजह से जो Srinagar लेह जो हाईवे है उसको क्लोज़ कर दिया गया है। तो इस वजह से हम आपके पास इस महीने जो सोनमर्ग की क्लिप्स हैं वो नहीं दिखा पा रहे हैं। तो ये जो क्लिप्स हैं ये जुलाई 2024 की हैं। तो गाइज़ इसके साथ ही हमारा आज का ये वीडियो समाप्त होता है। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में।